नमस्कार दोस्तों, आप लोगों को याद होगा वो बाबा baba ka dhaba आईसीयू में भर्ती हैं आज वो kanta prasad, जो कि एक बहुत ही फेमस हुए थे वो baba ka dhaba, जिन्होंने एक यूट्यूबर गौरव वासन ने जिनकी मदद करी और फिर उसके बाद वही बाबा ने उनके ऊपर केस कर दिया। लेकिन आज जिस तरह से उनके बेटे ने ये बातें कही है और इसका इन्वेस्टिगेशन चालू हो रहा है कि baba ka dhaba के जो kanta prasad है उन्होंने सुसाइड करने की कोशिश करी है। क्या है पूरा मामला बताऊंगा आपको इस video में कि किस तरह से बाबा के ढाबा की कहानी की पूरी हिस्ट्री, पूरी जिंदगी, उनकी क्या-क्या विचार और किस तरह की चीजें, ये सारी चीजें आज बात करेंगे आज इस video में। बता दूं दोस्तों कि इस कहानी की शुरुआत होती है मालवीय नगर जो कि दिल्ली में है। एक छोटा सा बाबा, एक बूढ़ा गरीब, जिसके दुकान पे कोई एक इंसान नहीं आता है, रोज खाने बनाता है, लेकिन ये इंतजार करता है कि कोई आकर के मेरे खाने को खा ले और फिर मेरी जिंदगी चले। लेकिन इसी तरह से जिंदगी चल ही रही होती है, लेकिन इसी बीच में एक मसीहा, एक सौदागर बनकर के एक इंसान आता है उसकी जिंदगी में, जिसका नाम होता है गौरव वासन, और उनकी वो मदद करता है, उसके ऊपर एक video बनाता है और वो सोशल मीडिया पे पूरी तेजी से वायरल होने लगती है। लोग उनको ज़्यादा अप्रिसिएट करने लगते हैं, पूरे देश और दुनिया में लोग उनको अप्रिसिएट करने लगते हैं और कहने लगते हैं कि इस बूढ़े बाबा की जो कि 81 इयर्स की उम्र है, इनको मदद करी जाए, और फिर डोनेशन मिलने लगते हैं। अब बाबा को पूरी तरह से डोनेशन मिलने लगी, लेकिन कुछ लोगों ने इनको आकर के अब ये कहना शुरू कर दिया कि तुम्हारा 15 से 20 लाख रुपए जो यूट्यूबर गौरव वासन है उसने खा लिया। बाबा दूसरे के बात पे आ जाते हैं और ये बात को सत्य मान लेते हैं, लेकिन जिस तरह से वो सोशल मीडिया पे फेमस होते हैं और लोग जिस तरह से वहां पे ब्लॉगिंग करते हैं, उनको बहुत ज़्यादा अप्रिसिएट करते हैं, कुछ लोगों को जैसा बना वैसा उनको पैसे भी देना शुरू कर देते हैं। लेकिन जिस तरह से कहानी शुरुआत हो ही रही थी, आगे बढ़ ही रही थी, लोगों ने ये उनको कान भर दिया कि भैया आपके पैसे को तो वो खा गया गौरव वासन। तो उन्होंने कुछ वकील को ठीक करा। कहते हैं ना, जब स्थिति अच्छी होती है आपकी, जब परिस्थिति अच्छी होती है तो लोग भी आपके आसपास जुड़ जाते हैं और आपको कुछ कुछ दिमाग देने लगते हैं। तो बाबा ने आवेश में आकर के गौरव वासन पे पूरी तरह से केस कर दिया। अब यहां पर से केस ये शुरू होता है कि गौरव वासन पूरी तरह से अपील करता है कि मैं बाबा के साथ गलत नहीं करा, मैं उनका एक रुपया भी नहीं लिया। अपनी उसने क्लियरिफाई करी, सोशल मीडिया पे ये बातें करी, पूरी न्यूज में ये बातें छप रही थी। अब बाबा के पास इतने ज्यादा पैसे आ गए कि उन्होंने रेस्टोरेंट खोल दिया और रेस्टोरेंट इतने ज्यादा चलने लगी, लेकिन बीच में उनका डाउनफॉल होने लगा, क्योंकि पैंतीस हजार रुपए की कमाई और डेढ़ लाख रुपए के खर्च, बाबा गए कर्ज में डूब और बाबा की स्थिति गई चरमरा। अब क्या करे बाबा, तो पूरी तरह से वही स्थिति पर जाकर के जहां पे मालवीय नगर दिल्ली में जो उनका एक छोटा सा ढाबा था, फिर से वो खोल करके बैठ गए। लेकिन अब यहां पर देखिए कि क्या किस तरह से वो डिप्रेस होने लगते हैं। जब जिंदगी में अच्छी माहौल होती है, अच्छी शुरुआत होती है, तो लोग अप्रिसिएट करने लगते हैं।
लेकिन जब वो ज़िंदगी में आगे बढ़ने लगते हैं, जब उनके पास पैसे आने लगते हैं, तो उनके मोहल्ले वाले ही लोग उनको बहुत नीचा दिखाने लगते हैं कि ये बूढ़ा तो शराबी है, ये बहुत ज़्यादा घमंडी है, अकरू है, ऐसे बात करता वैसे बात करता। तो इस तरह की चीज़ें उनके खिलाफ लोग भड़काने लगते हैं, लोग ऐसी बातें करने लगते हैं। अब भैया गली मोहल्ले में इस तरह की बेइज्जती हो और वृद्धावस्था में इंसान कितना सहेगा। उन्होंने भी थक हार करके अपनी दुकान को खोल लिया और वहां पर जिस तरह से अपनी पहले ज़िंदगी को जीते थे वैसे ही ज़िंदगी जीने लगे। लेकिन जो खबरें सामने ये आ रही हैं, बाबा काफ़ी ज़्यादा डिप्रेस हो गए, परेशान हो गए। और क्यों हुए मैं आपको ये भी बता दूं। अब पूरे तरह से सोशल मीडिया पे लोग वहां पे ब्लॉगिंग करने जा रहे हैं, लोग रिपोर्टर वहां पे पहुंच रहे हैं और उनके मुंह में कैमरा घुसा रहा है, कोई माइक घुसा रहा है और बार बार पूछ रहा है कि बाबा क्या आपने गौरव वासन को, आपने उनको मदद करी थी, आपने उन, उन्होंने आपका मदद करा था, क्या आपने उनको माफ़ कर दिया, आपने तो उनके ऊपर केस करा था। तो ये सारी चीज़ें सुन सुनकर बाबा काफ़ी डिप्रेशन में चले गए। और खबरें ये आ रही है कि उनके बेटे कर्ण ने यह बताया कि मेरे पिताजी रात को शराब पी करके उन्होंने नींद की गोली खा ली और पूरी तरह से वो आईसीयू में भी भर्ती हैं। कहने का मतलब ये कि उन्होंने सुसाइड करने की पूरी तरह से कोशिश करी। हालांकि आईसीयू में जाने के बाद अभी कौन सी रिपोर्ट अभी क्या होती है ये तो आने वाला समय बताएगा, लेकिन बाबा काफ़ी ज़्यादा इस समाज से, इस दुनिया से पूरी तरह से निराश हो चुके हैं।